C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-7, Tribhujon ki Sarwangsamta, पृष्ठ 145। 7.1 भूमिका। अब आप एक बहुत ही महत्वपूर्ण ज्यामितीय संकल्पना Sarwangsamta को सीखने जा रहे हैं। विशेषकर आप Tribhujon ki Sarwangsamta के बारे में बहुत कुछ पढ़ेंगे। Sarwangsamta को समझने के लिए हम कुछ क्रियाकलाप करेंगे। इन्हें कीजिए। एक ही प्रकार यानी डिनोमिनेशन की दो टिकटें लीजिए। आकृति 7.1। एक टिकट को दूसरी पर रखिए। आप क्या देखते हैं? एक टिकट दूसरे को पूर्णतया ढक लेती है। इसका अर्थ यह है कि दोनों टिकटें एक ही आकार और एक ही माप की हैं। ऐसी वस्तुएँ सर्वांग सम कहलाती हैं। आपके द्वारा प्रयोग की गई दोनों टिकटें एक दूसरे के सर्वांग सम हैं। सर्वांग सम वस्तुएँ एक दूसरे की हूबहू प्रतिलिपियाँ होती हैं। क्या अब आप बता सकते हैं कि निम्न वस्तुएँ सर्वांग सम हैं या नहीं? एक, एक ही कंपनी के शेविंग ब्लेड, आकृति 7.21। दो, एक ही लेटर पैड की शीटें, आकृति 7.22। तीन, एक ही पैकेट के बिस्कुट, आकृति 7.23। चार, एक ही सांचे से बने खिलौने, आकृति 7.24। पृष्ठ 146। दो वस्तुओं के सर्वांग सम होने के संबंध को Sarwangsamta कहते हैं। इस अध्याय में हम केवल तल में बनी आकृतियों की चर्चा करेंगे। यद्यपि Sarwangsamta एक साधारण विषय है जिसका उपयोग हम त्रिआयामी यानी थ्री डायमेंशनल आकारों के लिए भी करते हैं। अब हम तल में बनी ऐसी आकृतियों की Sarwangsamta का विधि पूर्वक अर्थ जानने की कोशिश करेंगे जिन्हें हम पहले से जानते हैं।
सात दशमलव दो। तल आकृतियों की Sarwangsamta. यहाँ दी गई दो आकृतियों को देखिए। आकृति सात दशमलव तीन। क्या ये आकृतियाँ सर्वांग सम हैं? आप अध्यारोपण विधि का प्रयोग कर सकते हैं। इनमें से एक का अक्स यानी ट्रेस कॉपी बनाकर दूसरी आकृति पर रखते हैं। यदि ये आकृतियाँ एक दूसरे को पूर्णतया ढक लेती हैं तो वे सर्वांग सम कहलाती हैं। दूसरे ढंग से आप इनमें से एक आकृति को काटकर उसे दूसरी आकृति पर रख सकते हैं। लेकिन सावधान, जिस आकृति को आपने काटा है या अक्स बनाया है, उसे मोड़ने या फैलाने की आपको छूट नहीं है। आकृति सात दशमलव तीन में यदि आकृति F1 आकृति F2 के सर्वांग सम है तो हम लिखेंगे F1 Sarwangsamta का चिन्ह F2। सात दशमलव तीन रेखाखंडों में Sarwangsamta. दो Rekhakhand कब सर्वांग सम होते हैं? नीचे दिए गए रेखाखंडों के दो युग्मों को देखिए। आकृति सात दशमलव चार एक। यहाँ दो Rekhakhand दी गई हैं, ए बी और सी डी। दो, यहाँ दो Rekhakhand दी गई हैं, पी क्यू और आर एस। प्रत्येक Rekhakhand युग्म के लिए अक्स प्रतिलिपि बनाकर अध्यारोपण विधि का प्रयोग कीजिए। आकृति सात दशमलव चार एक। Rekhakhand सी डी का अक्स बनाकर इसे Rekhakhand ए बी पर रखें। आप देखेंगे कि सी डी ए बी को पूर्णतया ढक लेता है और सी ए पर तथा डी बी पर स्थित है। अतः हम कह सकते हैं कि दोनों Rekhakhand सर्वांग सम हैं और हम लिखेंगे Rekhakhand ए बी Sarwangsamta का चिन्ह Rekhakhand सी डी।
आकृति सात दशमलव चार दो के Rekhakhand युग्म के लिए इस क्रियाकलाप को दोहराइए। आप क्या देखते हैं? ये Rekhakhand सर्वांग सम नहीं हैं। यह आपने कैसे जाना? क्योंकि जब एक Rekhakhand को दूसरे Rekhakhand पर रखा जाता है तो वे एक दूसरे को पूर्णतया नहीं ढकते हैं। आकृति सात दशमलव चार एक में आपने देखा होगा कि रेखाखंडों के युग्म का एक दूसरे के साथ सुमेलन यानी मैचिंग होता है, क्योंकि उनकी लंबाई बराबर है। परंतु आकृति सात दशमलव चार दो में ऐसी स्थिति नहीं है। पृष्ठ एक सौ सैंतालीस। यदि दो रेखाखंडों की लंबाई समान यानी बराबर है तो वे सर्वांग सम होते हैं। यदि दो Rekhakhand सर्वांग सम हैं तो उनकी लंबाइयां समान होती हैं। ऊपर दिए गए तथ्य को ध्यान में रखते हुए जब दो Rekhakhand सर्वांग सम होते हैं तो हम कहते हैं कि Rekhakhand बराबर हैं और हम लिखते हैं ए बी बराबर सी डी। हमारा वास्तव में अर्थ है कि ए बी सर्वांग सम है सी डी के। सात दशमलव चार कोणों की Sarwangsamta. यहाँ दिए गए चार कोणों को देखिए। आकृति सात दशमलव पाँच। आकृति सात दशमलव पाँच। एक, कोण ए बी सी बराबर चालीस डिग्री। दो, कोण पी क्यू आर बराबर चालीस डिग्री। तीन, कोण एल एम एन बराबर तीस डिग्री। चार, कोण एक्स वाई जेड बराबर चालीस डिग्री। कोण पी क्यू आर का अक्ष बनाइए और इससे कोण ए बी सी को ढकने का प्रयास कीजिए। इसके लिए सबसे पहले Q को B पर और क्यू पी को बी ए पर रखिए। क्यू आर कहाँ पर आएगा? यह बी सी के ऊपर होगा। इस प्रकार कोण पी क्यू आर का सुमेलन कोण ए बी सी से होता है। इस सुमेलन में कोण ए बी सी और कोण पी क्यू आर सर्वांग सम हैं। ध्यान दीजिए कि इन दोनों सर्वांग सम कोणों की माप समान है। हम लिखते हैं कोण ए बी सी सर्वांग सम है कोण पी क्यू आर के। एक।
या M कोण ABC बराबर है M कोण PQR के। इस स्थिति में माप 40 डिग्री है। अब आप कोण LMN का अक्स बनाइए और इसे कोण ABC पर रखिए। M को B पर तथा ML को BA पर रखिए। क्या MN BC पर आता है? नहीं, इस स्थिति में ऐसा नहीं होता है। आपने देखा कि कोण ABC और कोण LMN एक दूसरे को पूर्णतया नहीं ढकते हैं, इसलिए वे सर्वांग सम नहीं हैं। ध्यान दीजिए, इस स्थिति में कोण ABC और कोण LMN की माप बराबर नहीं है। कोण XYZ और कोण ABC के बारे में आप क्या कहेंगे? आकृति सात दशमलव पाँच चार में किरण YX और YZ क्रमशः किरण BA और BC से अधिक लंबी प्रतीत होती है। इसके आधार पर आप सोच सकते हैं कि कोण ABC कोण XYZ से छोटा है, परंतु याद रखिए कि आकृति में किरण केवल दिशा को ही प्रदर्शित करती है, न कि लंबाई को। आप देखेंगे कि ये दोनों कोण भी सर्वांग सम हैं। हम लिखते हैं कोण ABC कोण XYZ के सर्वांग सम है। दो, या M कोण ABC बराबर है M कोण XYZ के। एक और दो को ध्यान में रखते हुए हम यह भी लिख सकते हैं, कोण ABC सर्वांग सम है कोण PQR के, जो सर्वांग सम है कोण XYZ के। पृष्ठ 148। यदि दो कोणों की माप समान हो तो वे सर्वांग सम होते हैं। यदि दो कोण सर्वांग सम हैं तो उनकी माप भी समान होती है। कोणों की Sarwangsamta पूर्णतया उनके मापों की समानता के ऊपर निर्भर करती है, जैसा कि Rekhakhand ओं की स्थिति में बताया गया है। इस प्रकार यह कहना कि दो कोण सर्वांग सम हैं, हम कई बार केवल यही कहते हैं कि कोण बराबर हैं, और हम लिखते हैं कोण ABC बराबर कोण PQR, अर्थात कोण ABC सर्वांग सम है कोण PQR के।
सात दशमलव पाँच Tribhujon ki Sarwangsamta. हमने देखा कि दो Rekhakhand सर्वांग सम होते हैं जब उनमें से एक दूसरे की प्रतिलिपि हो। इसी प्रकार दो कोण सर्वांग सम होते हैं यदि उनमें से एक दूसरे की प्रतिलिपि हो। हम इस संकल्पना को अब Tribhujon के लिए भी देखते हैं। दो Tribhuj सर्वांग सम होते हैं यदि वे एक दूसरे की प्रतिलिपियां हों और एक को दूसरे के ऊपर रखे जाने पर वे एक दूसरे को आपस में पूर्णतया ढक लें। आकृति सात दशमलव छह। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं। एक Tribhuj ABC, दो Tribhuj PQR। Tribhuj ABC और Tribhuj PQR समान आकार एवं समान आमाप के हैं। ये सर्वांग सम हैं। अतः इनको निम्नलिखित प्रकार से दर्शाएँगे। Tribhuj ABC सर्वांग सम है Tribhuj PQR के। इसका अर्थ यह है कि यदि आप Tribhuj PQR को Tribhuj ABC पर रखते हैं तो PA के ऊपर, QB के ऊपर और R C के ऊपर आता है। इसी प्रकार PQ AB के अनुदिश, QR BC के अनुदिश तथा PR AC के अनुदिश आते हैं। यदि दिए गए सुमेलन यानी कॉरेस्पॉन्डेंस में दो Tribhuj सर्वांग सम हैं तो उनके संगत भाग अर्थात कोण और भुजाएँ समान होते हैं। अतः इन दोनों सर्वांग सम Tribhujon में हमें प्राप्त होता है संगत शीर्ष A और P, B और Q, C और R। संगत भुजाएँ AB और PQ, BC और QR, AC और PR। संगत कोण, कोण A और कोण P, कोण B और कोण Q, कोण C और कोण R। यदि आप Tribhuj PQR को Tribhuj ABC पर इस प्रकार से आरोपित करते हैं कि P B के ऊपर रखें तो क्या दूसरे शीर्ष भी यथा योग्य सुमेलित होंगे?
ऐसा होना आवश्यक नहीं है। आप Tribhujon की अक्स प्रतिलिपियां लीजिए और यह ज्ञात करने का प्रयत्न कीजिए। यह दर्शाता है कि Tribhujon की Sarwangsamta के बारे में चर्चा करते समय न केवल कोणों की माप और भुजाओं की लंबाइयां महत्व रखती हैं, परंतु शीर्षों का सुमेलन भी उतना ही महत्व रखता है। पृष्ठ एक सौ उनचास। ऊपर दी गई स्थिति में सुमेलन है ए का सुमेलन P से, B का सुमेलन Q से, C का सुमेलन R से। हम इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं, ABC का सुमेलन है PQR से। उदाहरण एक, यदि Tribhuj ABC और Tribhuj PQR सुमेलन ABC सुमेलन RQP के अंतर्गत सर्वांग सम हों, तो Tribhuj ABC के वे भाग लिखिए जो निम्न के संगत हों। एक कोण P, दो कोण Q, तीन Rekhakhand RP। हल। इस Sarwangsamta को अच्छे ढंग से समझने के लिए आइए हम एक आकृति आकृति सात दशमलव सात का प्रयोग करते हैं। आकृति सात दशमलव सात। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ABC और Tribhuj PQR। Tribhuj ABC का बिंदु A Tribhuj PQR के बिंदु R से मिलाया गया है। Tribhuj ABC का बिंदु B Tribhuj PQR के बिंदु Q से मिलाया गया है। Tribhuj ABC का बिंदु C Tribhuj PQR के बिंदु P से मिलाया गया है। यहाँ सुमेलन ABC सुमेलन RQP है, अर्थात A का सुमेलन है R, B का सुमेलन है Q, C का सुमेलन है P। अतः एक Rekhakhand PQ का सुमेलन है Rekhakhand CB, दो कोण Q का सुमेलन है कोण B, तीन Rekhakhand RP का सुमेलन है Rekhakhand AB। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। जब दो Tribhuj मान लीजिए ABC और PQR दिए हुए हों, तो उनमें आपस में कुल छह संभव सुमेलन होते हैं। उनमें से दो सुमेलन ये हैं, एक ABC सुमेलन PQR से और दो ABC सुमेलन QRP।
दो Tribhujon के कटआउट यानी कटआउट्स का प्रयोग करके अन्य चार सुमेलनों को ज्ञात कीजिए। क्या ये सभी सुमेलन Sarwangsamta दर्शाते हैं? इसके बारे में विचार कीजिए। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक विकास सांगवान। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।